हेलो एवरीवन, आजकल मैं अपने स्किन केयर रूटीन में यूज़ कर रही हूँ Good Vibes का rosehip radiant glow face serum. And आज मैं आपके साथ अपने वीडियो में होनेस्टली इसका Review शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि मुझे इसे यूज़ करते हुए सात से आठ दिन हो चुके हैं, तो मैं आपको अच्छे से इसकी डिटेल बता सकती हूँ कि ये कौन सी स्किन वालों के लिए बेस्ट है। तो चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। Let's it go. So guys, तो ये है Good Vibes का rosehip radiant glow face serum and मैंने इसे मंगवाया है पर्पल से। पर्पल से मैंने बहुत सारे Good Vibes के प्रोडक्ट मंगवाए हैं क्योंकि Good Vibes के प्रोडक्ट पर बहुत अच्छा डिस्काउंट चल रहा था, तो सो मैंने ऑर्डर कर दिया और कुछ पंद्रह दिन पहले ऑर्डर किया था, लेकिन सात से आठ दिन हो चुके हैं मुझे इसे यूज़ करते हुए। होनेस्टली मैं आप लोगों के साथ इसका Review शेयर करूँगी। तो फर्स्टली आप देख लीजिए कुछ इस तरह की ग्लास की ये बॉटल आती है। इससे पहले जो मैंने face serum का Review किया था वो भी ग्लास की बोतल ही थी एंड पैकेजिंग टोटली सेम है, बस कलर में डिफरेंस है। ये ब्लू कलर की बोतल है और वो थी ब्राउन कलर की बोतल। इससे पहले जो जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उन्हें नहीं पता होगा एंड जो लोग पुराने हैं पहले से मुझे फॉलो करते आ रहे हैं तो उन्हें पता होगा कि मैंने इससे पहले Good Vibes के vitamin C and B three face serum को यूज़ किया था और दो से ढाई महीने मैंने उसे कंटिन्यूसली यूज़ किया। बहुत अच्छा face serum था, मतलब फैब्यूलस, बहुत अच्छे रिजल्ट थे और बहुत अच्छा face serum था। एंड अब एक ही रिक्वेस्टेड वीडियो कह सकते हो क्योंकि मुझे उसके डीएम में ही बहुत से लोगों के मैसेज आए हुए थे कि प्लीज़ इसके बारे में बताइए कि ये face serum कैसा है। तो मैंने इसे अभी मंगवाया क्योंकि इसके बीच में मैं दूसरा face serum यूज़ कर रही थी, तो दो face serum एक साथ यूज़ नहीं कर सकते। जब वो मेरा ख़त्म हो गया तो मैंने इसे यूज़ किया। तो इसके पैकेजिंग जो कुछ इस टाइप की है, इंटरनल पैकेजिंग 10 एम एल का इसका क्वांटिटी आपको मिल जाता है एंड इसका आउटर बॉक्स कुछ इस टाइप का रहता है। नॉर्मली Good Vibes के जितने भी प्रोडक्ट रहते हैं outer box and internal packaging same रहती है। और इसका प्राइस की बात करें तो टू हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ है और क्वांटिटी की बात करें दस एम एल आपको मिल जाती है। कुछ ना कुछ डिस्काउंट आपको मिल जाएगा जब भी आप इसे परचेज़ करने जाएंगे, तो ये आपको कुछ वन नाइन्टी या वन एटी में मिल जाएगा ईजिली एंड ये अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाता है आपको और तीन साल की लॉन्ग शेल्फ लाइफ के साथ ही आता है। Good Vibes के प्रोडक्ट मुझे इसलिए भी बहुत पसंद है क्योंकि ये बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होते। इससे पहले मैंने कम से कम चार से पाँच प्रोडक्ट को यूज़ किया है, सभी के सभी मेरी स्किन पर सूट कर गए थे और होनेस्टली आप लोगों के साथ मैंने आपका उसका Review भी शेयर किया है। तो इनके प्रोडक्ट जो रहते हैं वो पैराबेन फ्री होते हैं, सिलिकॉन सल्फेट फ्री होते हैं, डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड अप्रूव्ड होते हैं, क्रुएल्टी फ्री होते हैं, वीगन होते हैं, मेड इन इंडिया होते हैं। So I like it. And अगर बात की जाए इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स की कि कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, तो इसके जो इंग्रेडिएंट है वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। तो इसमें से मैं आपको वैसे इसके आउटर बॉक्स में इंग्रेडिएंट लिस्ट मेंशन है, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ इसके अंदर कौन कौन से मेन की इंग्रेडिएंट है वो किस तरह से काम करते हैं। फर्स्टली जो इसका मेन की इंग्रेडिएंट है वो तो Rosehip ही है। तो इसके अंदर Rosehip ऑयल डाला गया है जो कि हमारी स्किन के कोलेजन को बूस्ट करता है, जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है हमारी स्किन का कोलेजन जो बूस्ट नहीं होता, मतलब प्रॉपर बनता नहीं है, बैरियर्स आ जाते हैं, वहाँ पर हमारी स्किन डल होना स्टार्ट हो जाती है।
तो ये हमारी स्किन के कोलेजन को बूस्ट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, जिससे कि हमारी स्किन की dullness ख़त्म हो जाती है, हमारी स्किन पर ग्लो आना स्टार्ट हो जाता है। सेकंड इसके अंदर डाला गया आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल जो होता है वो हमारी स्किन की पफीनेस को ख़त्म करता है। हमारी स्किन पर स्ट्रेस की वजह से लगा लीजिए या फिर हमारी स्किन पर बहुत ज़्यादा स्क्रीन वर्क करने की वजह से लगा लीजिए या नींद ना पूरी होने की वजह से आइज़ के अराउंड में जो पफी बैग्स हो जाते हैं यहाँ पर, तो ये उसको रिड्यूस करता है। एंड सेकंड इसके अंदर डाला गया है jojoba oil, sesame oil, vitamin E and vitamin A. Vitamin A जो होता है वो हमारी स्किन पर हमारी जो आइज़ के अराउंड रिंकल्स, फाइन लाइंस आ जाती हैं उसको रिड्यूस करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। एंड इसके साथ साथ सेसेमे ऑयल जो होता है वो हमारी स्किन को सन की हार्मफुल यूवीए से प्रोटेक्ट करता है और हमारी स्किन पर जो पॉल्यूशन या डर्ट की वजह से एक्ने, ब्रेकआउट्स हो जाते हैं उसको रिड्यूस या होने ही नहीं देता या फिर रिड्यूस करता है अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा एक्ने स्कार्स होते हैं। और अगर बात की जाए कि इसको कौन-कौन सी स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं, तो ये चीज़ ध्यान देने की है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, मोर देन ड्राई है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो चुकी है, शाइन नहीं है, ग्लो नहीं है, आप इसे यूज़ कर सकते हो। अगर आपकी स्किन पर डार्क स्कार्स हो गए हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हो, या फिर आपकी स्किन पर प्री मेच्योर एजिंग साइंस दिखने लगे हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। अगर इसके अलावा आपकी स्किन पर कोई और प्रॉब्लम है तो आप इसे अवॉइड कर दीजिएगा, क्योंकि या फिर आप अपना एक पैच टेस्ट करने के बाद ही आप इसे यूज़ कीजिएगा। अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपना एक्सपीरियंस। तो मैंने इसे कुछ सात से आठ दिन पहले यूज़ करना स्टार्ट किया था। जब मैंने इसे फर्स्ट डे यूज़ किया तो मैंने इसे दो टाइम ही स्टार्ट किया, क्योंकि मैं face serum को यूज़ करती रहती हूँ ऑलमोस्ट। तो इसे यूज़ करने का प्रोसीजर ये है कि अगर आप इसका रिजल्ट चाहते हो तो आप इसे दिन में दो बार लगाइए। आफ्टर बाथ आप जब भी सुबह अपना स्किन केयर रूटीन करते हैं, फेस वॉश करने के बाद, टोनिंग लेने के बाद आप face serum को लगा सकते हैं। तो उस जब मैंने इसे लगाया तो फर्स्ट डे जब दो बार लगाया तो मैंने मॉर्निंग में देखा, नेक्स्ट मॉर्निंग में मेरे फेस पर एक छोटा सा पिंपल हो गया है। नॉर्मली मेरे फेस पर पिंपल इतने ज़्यादा नहीं होते हैं, बहुत कम चांसेस रहते हैं। तो मुझे इतना, क्योंकि मैं बहुत सारे प्रोडक्ट का Review करती रहती हूँ, यूज़ करती रहती हूँ, तो कब कभी कभी ऐसा होता है कि जब भी आप एक नया प्रोडक्ट लगाते हो तो अगर बहुत सारे होते तो I was worried कि मुझे चिंता होती, लेकिन एक ही पिंपल था तो मुझे इतनी ज़्यादा चिंता नहीं हुई। फिर मैंने इसे कंटिन्यूसली रखा कि कोई इशू नहीं है, लेकिन जहाँ पिंपल था वहाँ पर मैंने इसे लगाना छोड़ दिया एक दिन के लिए और उस बाकी के फेस पे लगा लिया। एंड सेकेंड डे पिंपल ख़त्म हो गया और मैंने इसे कंटिन्यूसली रखा और उसके बाद मेरी फेस पर कोई पिंपल नहीं हुआ, कोई इरिटेशन नहीं हुई, कोई एलर्जी नहीं हुई। नॉर्मली क्योंकि मेरी स्किन जो है वो कॉम्बिनेशन है और मेरी स्किन पर ऑलमोस्ट बहुत सारे प्रोडक्ट सूट कर जाते हैं। लेकिन अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप एक पैच टेस्ट कर लीजिएगा।
अदरवाइज़ ऐसे कुछ प्रॉब्लम होने नहीं वाली है आ, मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग और मेरे स्किन टाइप के अकॉर्डिंग। यूज़ कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि मैंने इसे यूज़ किया। तो इसको यूज़ करने का सिंपल सा प्रोसीजर है कि आपको फेस वॉश करना है, फेस के ऊपर कोई मेकअप प्रोडक्ट नहीं होना चाहिए, जस्ट आप टोनिंग कर सकते हो, येस। उसके बाद आपको थोड़ा सा इसके दो या तीन ड्रॉप ही लेनी है, it's enough for face massage. दो से तीन ड्रॉप लेने के बाद ड्रॉपर इसके साथ दिया गया है, काफ़ी यूज़ करना इसको ईजी हो जाता है। तो आपको जस्ट तीन ड्रॉप लेनी है फेस पर और कुछ हल्के हाथों से मसाज करनी है कुछ एक मिनट तक। एक मिनट के अंदर ही आपकी स्किन के अंदर ऑब्जर्व हो जाएगा एंड उसके बाद आपको छोड़ देना है। इसकी फ्रेगनेंस बहुत माइल्ड है, टेक्सचर इसका काफ़ी लाइट वेट है, इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा रनिंग है, तो आप ध्यान से यूज़ कीजिएगा। तो मुझसे ये काफ़ी बार डुल जाता है, मतलब गिर जाता है क्योंकि रनिंग कंसिस्टेंसी के साथ आता है, बट इसके रिजल्ट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। एंड इसको यूज़ करने के बाद बिल्कुल भी स्टिकी एंड ग्रीसी भी नहीं लगता एंड काफ़ी यूज़फुल है। तो मेरी तरफ से अगर मैं बात करूँ कि इसको यूज़ करने के बाद क्या चेंजेस, मतलब मुझे इसको यूज़ करने के बाद जैसे जैसे मैं इसे यूज़ करती हूँ स्किन के अंदर ऑब्जर्व हो जाता है, तो स्किन काफ़ी ग्लोइंग लगती है। एंड एक और चीज़ कि जब भी आप इसे यूज़ करेंगे, अगर आप क्लोजली अपने फेस को देखेंगे मिरर में तो आपको कुछ फेस पे शिमरिंग शिमरिंग सा दिखेगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि इसके अंदर विजिबल नहीं होते, जब फेस पे लगाते हैं तब दिखता है कि कुछ शिमरिंग पार्टिकल्स डले हैं। तो ये चीज़ मुझे थोड़ी सी अच्छी नहीं लगी, लेकिन इसको यूज़ करने के बाद रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे हैं, फेस ग्लोइंग भी लगता है, स्किन काफ़ी अच्छी हो जाती है। तो मेरी तरफ से ये बिग थम्स अप है और आप इसे यूज़ कर सकते हैं, रिकमेंडेड है, परचेज़ कर सकते हैं। ऑयली स्किन, जिनकी बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है उनके लिए बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, या फिर जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है उन्हें ये प्रोडक्ट सूट नहीं भी करेगा हो सकता है, अदरवाइज़ ये प्रोडक्ट रिकमेंडेड है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। हॉनेस्ट Review आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है जैसा मैंने इसके बारे में ऑब्जर्व किया। सो, तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर आप किसी और प्रोडक्ट का Review जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, जैसा ही सूटेबल रहेगा मैं ऑर्डर करूँगी और आप लोगों के साथ उसका Review ज़रूर शेयर करूँगी यूज़ करने के बाद। Thank you for watching, bye bye, take care.